आपके पास दुनिया का कोई भी स्मार्टफोन हो, ध्यान से मेरी बातों को सुनिएगा, अगर वो लॉक हो जाता है, चाहे आपकी गलती से हो, आपके फैमिली से हो, किसी से भी हो, बच्चे से हो, बूढ़े से हो, कोई भी अगर बंदा लॉक कर देता है, अगर आपके पास Realme, Oppo, Vivo, Xiaomi, Samsung किसी भी कंपनी का स्मार्टफोन है तो ये मैसेज आपको ज़रूर देखने को मिलेगा, password required when phone restart. चाहे आपने उसमें पैटर्न लगाया हो, पिन लगाया हो, किसी भी तरीके का लॉक लगाया हो अगर आपने अपने फ़ोन में, तो ये मैसेज आपको ज़रूर देखने को मिलेगा इन सभी डिवाइसेस में। तो आज के इस वीडियो में जानेंगे हम कि कैसे सर्विस सेंटर में आपके फ़ोन को within minute within minute unlock किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, प्रोसेस बिल्कुल सेम होता है। अगर एक ट्रेन बंदा इंजीनियर उसे एक दो मिनट में कर देगा, लेकिन अगर कोई नया बंदा है, जैसे आप यूजर्स हैं हमारे, जो नए बंदे हैं उनको थोड़ा समय लगता है। तो हम इस सिचुएशन को बहुत ही डिटेल में आपको बताएंगे कि कैसे आप अपने किसी भी डिवाइसेस में लगे हुए स्क्रीन लॉक को, password, pattern, pin, face lock को आप बड़े आसानी से रिमूव कर लोगे। यहाँ पे आपसे कोई भी password, पैटर्न, पिन नहीं मांगा जाएगा। चलिए यहाँ पे जान लेते हैं, लेकिन उससे भी पहले इंपॉर्टेंट चीज़, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो को लाते रहते हैं। तो फिलहाल देख सकते हैं कि हमारे सामने एक स्मार्टफोन है जिसमें कुछ इस तरीके का मैसेज है। आ, आम लोग जो चाहे कोई भी हो, अगर बार बार इनकरेक्ट password, पैटर्न, पिन डालते हैं तो उनके साथ क्या होता है, ये देखिए हम बिल्कुल लाइव इस चीज़ को यहाँ पे दिखाने वाले हैं कि क्या होता है अगर आप अपने फ़ोन में लगे हुए लॉक को भूल जाते हैं, बहुत बार ट्राई करते हैं तो ये मैसेज आता है phone lock try again 25 second. बहुत लोगों ने मुझे ये मैसेज किया है, मेल किया है, फ़ोटो भेजा और मैंने देखा भी है कि ये जो टाइमिंग है ये बढ़ जाता है, 240 सेकेंड, 3000 सेकेंड, 24 घंटे, 48 घंटे, 72 घंटे, ऐसे ये टाइमिंग बढ़ते जाता है अगर वो ज़्यादा रिट्राई करते हैं तो। तो अगर आप रिट्राई नहीं किए हैं तो प्लीज़ रिट्राई मत करना, क्योंकि ये बहुत ही ख़तरनाक है। इस प्रोसेस में आपका फ़ोन पूरी तरीके से डेड हो जाएगा। जो रियल पासवर्ड पैटर्न भी रहेगा तो भी वो उसको एक्सेस नहीं कर पाएगा। तो ज़्यादा आप उसको रिट्राई नहीं कीजिए। बहुत सारे लोग ये भी करते हैं, फ़ोन को ऑन ऑफ ऑन ऑफ करके ट्राई करते हैं, ये भी नहीं करना चाहिए, ठीक है। अब ऐसे सिचुएशन में आपका फिंगरप्रिंट वगैरह कुछ भी यहाँ पे काम नहीं करता है इस सिचुएशन में, चाहे आप इसको कुछ भी कर दें, जब तक आप करेक्ट पासवर्ड पैटर्न पिन नहीं डालेंगे ये यहाँ पे कुछ भी एक्सेस आपको करने नहीं देगा मेरे दोस्तों, ठीक है। तो हमें क्या करना है, हमें किस तरीके से अपने इस फ़ोन को अनलॉक करना है विदाउट डेटा लॉस। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हमारे फ़ोन का डेटा लॉस नहीं होना चाहिए, कोई फ़ोटोज़, वीडियोज़, कॉन्टैक्ट नंबर्स, कुछ भी मैसेजेस डिलीट नहीं होने चाहिए। ये सबसे बड़ी प्रायोरिटी होती है दोस्तों कि आपका फ़ोन का डेटा, देखो फ़ोन मैं मानता हूँ सब लोग खोल सकते हैं, लेकिन डेटा को बचाना ये सबसे बड़ा काम होता है, ये सबके बस की बात नहीं है, ठीक है। हमारे पास ऐसे इक्विपमेंट्स हैं, टूल्स हैं, हमारे पास ऐसे इंजीनियर्स हैं जो इन सारी चीज़ों की नॉलेज रखते हैं। ऐसा नहीं कि मैं खुद अकेला बंदा हूँ इस पृथ्वी पे ऐसा करने वाला, लेकिन यहाँ पे है कि नॉलेज है तो आप कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे जान लेते हैं कि कौन सा वो मेथड है जिससे आप अपने फ़ोन को अनलॉक कर सकते हैं। सबसे पहले आपके पास कोई भी डिवाइसेस हो, आपके फ़ोन में इमरजेंसी कॉल आपको देखने को मिलता है। इमरजेंसी कॉल वाला ऑप्शन आपको यहाँ पे ऊपर नीचे कॉर्नर पे कहीं भी देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे इसको आप इमरजेंसी कॉल वाले ऑप्शन पे आपको इस तरीके से क्लिक कर लेना है। जैसे आप इमरजेंसी वाले पे क्लिक करोगे आपको ये मैसेज देखने को मिलेगा, इमरजेंसी कॉल्स ओनली का मैसेज। यहाँ पे आपको अब क्या करना है, डायल करना है स्टार हैज़ एट डबल नाइन और उसके बाद हैज़। देखिए ये ऑप्शन डायल करते ही आप कहाँ पहुँच जाते हैं, इंजीनियर मोड वाले पेज पे। इस पेज को हम इंजीनियर मोड कहते हैं। मैं बिल्कुल आसान भाषा में आपको सिखा रहा हूँ कि किसको क्या कहा जाता है, वरना ये वीडियो इतना लंबा नहीं बनेगा। अगर मैं अगर एक इंजीनियर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखूँ तो, तो मेरा काम है कि आपको समझाना भी कि किस तरीके से फ़ोन अनलॉक होता है, किस ऑप्शन में क्या होता है, ये भी चीज़ है। क्योंकि अगर गलत ऑप्शन में आप चल जाएंगे तो फ़ोन आपका डेड हो जाएगा, पर्टिकुलर कैमरा, माइक या कुछ भी ऐसा डिवाइस है जो काम करना बंद कर देगा। तो इस चीज़ की भी नॉलेज देना बहुत ज़रूरी है। फिलहाल अभी आपको क्या करना है कि यहाँ पे मैनुअल टेस्ट का एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है, इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और मैनुअल टेस्ट के ऑप्शन में आपको अब जो है यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे। सेकेंड ऑप्शन पे आपको स्वाइप अप करना है, स्वाइप अप इधर से कर लीजिएगा और यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा सबसे जो फर्स्ट ऑप्शन हमें जाना है वो है sensor self test and calibration. इसमें हमें क्या करना है, दोनों सेंसर को ऑन कर देना है, जितने भी सेंसर है सबको ऑन कर देना है, चाहे आप में पाँच हो, छः हो, सात हो, ये आपके फ़ोन के डिवाइसेस के ऊपर डिपेंड करता है। तो यहाँ पे एक पास होना चाहिए, एक फेल होना चाहिए, या तो पाँचों को पाँच पास हो जाए, कोई एक अगर सात सेंसर है सात में से एक पास हो जाए, चार सेंसर है एक पास हो जाए, तीन सेंसर है एक पास हो जाए, दो सेंसर हो एक पास हो जाए, एक सेंसर किसी में नहीं होता, यह ध्यान रखिए। तो मिनिमम एक सेंसर का पास होना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा एक सेंसर जो है पास हो चुका है। अब क्या करेंगे, बैक करेंगे हम इस तरीके से। बैक करते ही हम जो है इंजीनियर मोड वाले पेज पे वापस आ चुके हैं और यहाँ पे अभी आपको क्या करना है कि सबसे लास्ट वाले ऑप्शन में चल जाना है। सबसे लास्ट वाले ऑप्शन में आपको क्या करना है कि एक ऑप्शन देखने को मिलेगा रीड राइट। रीड राइट में फर्स्ट टाइम में इसको कैंसिल कर दीजिएगा और फिर से इस पर क्लिक कीजिएगा और सेकंड टाइम में इसको ओके कर दीजिएगा इस तरीके से। तो ओके करते ही यहाँ पे आप वापस से आपको क्या करना है कि बीच से इसको स्वैप अप करना है इस तरीके से। ट्राई कीजिएगा कि ये स्वैप अप होता है या नहीं। अगर ये नहीं होता है तो समझिए अभी आपका काम नहीं हुआ। वापस से हम बैक करते हैं, बैक करते हैं और हम जो है इमरजेंसी कॉल ओनली वाले पेज पे आ चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, हम जो है इमरजेंसी कॉल ओनली वाले पेज पे आ चुके हैं। तो आप भी इसी तरीके के पेज में वापस आ जाइएगा कि जब भी कुछ इस तरीके का सेटिंग आपको देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। ओके, देन अब यहाँ पे आपको क्या करना है कि इस इमरजेंसी कॉल ओनली वाले पेज में आने के बाद अभी आपको क्या करना है, स्टार है जेड डबल नाइन और हैज, वापस से ये ऑप्शन आपको वापस से यहाँ पे अप्लाई करना है, ये स्टार है जेड डबल नाइन हैज, और आप चल जाएंगे वापस से इंजीनियर मोड वाले पेज में। अभी यहाँ पे आपको क्या करना है, मैनुअल टेस्ट के ऑप्शन में जाना है और सबसे लास्ट वाले ऑप्शन पे एक बार चल जाइएगा। अदर का जो ऑप्शन है सबसे लास्ट में, और यहाँ पे की स्टेटस, इस तरीके से की स्टेटस का ऑप्शन आपको देखने को मिलता है। तो की स्टेटस पे आपको क्लिक करना है। तो जैसे आप की स्टेटस पे क्लिक करेंगे यहाँ पे पास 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 का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। ये सारा ऑप्शन देखने को मिल गया। यहाँ पे सारा चीज़ अगर पास हो गया है तो यहाँ पे सारा चीज़ जब पास हो गया तो आपको क्या करना है, बीच से इसको ऊपर स्वैप अप करना है। अगर ये स्वैप अप हो गया तो फ़ोन आपका अनलॉक हुआ, अगर नहीं हुआ तो फ़ोन अनलॉक नहीं होगा। इस चीज़ को आपको ध्यान देना है। और अभी क्या करना है आपको, अभी देखिए पूरा यहाँ पे काम ख़त्म नहीं हुआ है, ठीक है, पूरा काम अभी ख़त्म नहीं हुआ है। आप वापस से क्या करेंगे, इसको स्वैप अप का वाला ऑप्शन डाल करेंगे और ये तो रिसेंटली ऐप जो आपने ओपन किए होंगे ये यहाँ पे खुले होंगे। तो अभी आपको क्या करना है, इसको क्लोज़ कर देना है। क्लोज करते ही यहाँ पे अगर रैम का कुछ इस तरीके का मैसेज आएगा तो यहाँ पे अभी आपको अपने डिवाइस को, ध्यान से मेरी बात को सुनिए, अभी यहाँ पे आपको अपने डिवाइसेस को लॉक नहीं होने देना है। ध्यान से मेरी बात को सुनिए, अभी आपको अपने डिवाइसेस को लॉक नहीं होने देना है। यहाँ पे आपको क्या करना है कि जो आपका डिवाइस है, यहाँ पे आपको अपने डिवाइस का यहाँ पे सबसे पहले तो क्या करना है कि आपको डिस्प्ले वाले ऑप्शन में चल जाना है और यहाँ पे आपको अपना जो है ये देखिए इसका टाइमिंग जो है बढ़ा देना है। इसका टाइमिंग कम से कम आपको 30 मिनट कर दीजिए, जो मैक्सिमम फुल होता है वहाँ पे ये कर दीजिए, क्योंकि अगर आपका डिवाइस एक बार लॉक हो गया तो ये यहाँ पे अनलॉक फिर नहीं होगा, ठीक है। लॉक हो गया तो अनलॉक फिर नहीं होगा। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, अपना फ़ोन को जो है लॉक होने से बचाना है और अब जो है आप अपना डेटा जो है निकाल लीजिए, पीसी में चाहे किसी भी फ़ोन में आप उसको निकाल लीजिएगा, लॉक नहीं होने दीजिएगा। और उसके बाद जब ये पूरी तरीके से आप डेटा इसको निकाल लेंगे तो सेटिंग में जाके आपको क्या करना है, सेटिंग में चल जाइएगा। सेटिंग में जाने के बाद आपको हार्ड रीसेट का जो ऑप्शन होता है ये आपको अबाउट में शायद मिल जाएगा और अबाउट में ये रीसेट का जो ऑप्शन होता है वहाँ से आप जाके सिस्टम सेटिंग में चल जाइएगा और बैकअप एंड रीसेट का एक ऑप्शन आता है, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा रीसेट फ़ोन। फ़ोन को यहाँ से रीसेट कर दीजिएगा और फिर आपका जो है पूरी तरीके से फ़ोन आपका ये पासवर्ड फ्री हो जाएगा। तो इस ट्रिक को आप कीजिए, बहुत ही काम का ट्रिक है और हर डिवाइस में काम करेगा। बाकी कोई दिक्कत होती है तो नीचे हमें कमेंट करें, मैं बिल्कुल हेल्प करने के रेडी हूँ। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching and bye bye.